कहते हैं दूद का जला छाच भी फूख फूख कर पीता है पोलेंड ने दस हजार सैनिकों को बॉर्डर पर क्यों भेज दिया है क्या एक नए जंग की सुरुआत हो रही है क्या है स्वाल की गैप जिसके लिए पोलेंड बहुत ज़्यादा हुआ है और रूस की रन्नीती क्या है जानेंगे यहाँ अचानक से नया फ्रंट क्यों खुल रहा है चाहे एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ ताईवान अरत के लोग ताईवान से नफरत करते हैं Aiesa क्यों कहा जा रहा है यह सारी चीजी एक ऐसी गोली जो लग रहा है जैसे पचेगी बॉर्डर पर करने का फैसला ले लिया है आखिर पोलेंड को टेंजन किस बात की हो रही है पोलेंड को टेंजन हो रही है रूस में वैगनार चीफ और वैगनार ग्रूप बिद्रोह कर देते हैं पूतिन को चैलेंज कर देते हैं और सारे घटना करम के बीच में पूतिन निका पति हैं लुका सेंको उन्होंने ही बीच में मध्यस्ता कराई थी और मध्यस्ता कराकर कहा था कि चलो हम तुम्हें जगा देते हैं हमारे घर में रहना हम तुम्हें रखेंगे और बैगनार चीप सहित जो गुरूप है कहा जा रहा है कि वह पहुंच जाते हैं लुका सेंको के गर पे अब लुकासेंको ने इन्हें जमीन भी दी कहा गया कि एक मिलिटरी बेस जो पुराना था वो इन्हें थमा दिया गया और कहा गया यहां रहो अराम से रहो हम है तुम्हारे साथ और यहां पर बेलारूस में एंट्री हो गई वैगनार्स की जैसे एंट्री होती है वैस को अंदर भेजता है हमारे देश के अंदर और हमारे देश से ये यूरोप में बिखर जाते हैं कहने आर्फीय है कि एक रास्ता बन जाता हैं ये ये यहां पर ये नाटो और यहां पर यह माईग्रेंट रूप में वैगनार घूसेंगे और जब यह घूसेंगे तो हमारे देश के अंदर तबाहि लाएंगे यहां पोलेंड के कान खड़े हो जाते हैं अब आपको बता दें हुआ भी कुछ ऐसा ही लुकासेंग को पुतिन से मिलते हैं और मजाक मजाक में कह देते हैं कि वैगनार के मेरे जो बच्चे है न वो वार्षवा घूमना चाहते हैं वार्षवा पोलेंड की राजधानी है अब इसमें टेंसन में तो आएगा ही न बंदा पोलेंड टेंसन में आ गया है पोलेंड ने कहा दस अज़ार सैनिकों की तहनाती कर देंगे हम एक नाटो देश है अब यहां पर रन कालिन ग्राद रूस से थोड़ा अलग है एक साथ होते हैं जब हिस्से तो उसे हेंडल करना बहुत आसान होता है लेकिन रूस का जो यह हिस्सा है यह तीन चार देशों के बाद उधर एक टुकड़े सा बाल्टिक सागर के पास में पड़ा हुआ है कालिन ग्राद को एकसेस कर पर पॉर्ट वगरेरों है यह बहुत इंपॉटेंट है रूस के लिए तो इनको जोड़ता कौन है इनको जोड़ता है सूच्याव की गैप के जरिये कालिन ग्राद एकसेस होता है बेलारूस और रूस कथी तोर पर ये रननीती है कि ये जो इलाका है स्वाल की गेप का ये कबजे में आ जाए एक वार अगर ये कबजे में आ जाता है तो कालिंगराद का एकसेस एकदम से आसान हो जाएगा कोई टेंसन नहीं होगी रूस को और ये आसान तो है नहीं इसलिए आसान नहीं है क्योंकि ये पॉलेंड का बॉर्डर है अगर इसे आसान मनाना है तो पॉलेंड से टेंसन लेनी होगी तो कहा जा रहा है यही वज़े है कि यहां पर बेलारूस और पोलेंड के बीच में टेंसन सुरू हो रही है रूस सोच रहा है कि भविस से किसी ने देखा नहीं है इस्टोनिया लात्विया लिथुआनिया पोलेंड कल को क्या करें हम सबसे पहले कालिंगराद तक अपनी एक्सेस बना ले अपने लिए रास्ता बना ले और वो रास्ता नजदी की रास्ता होना चाहिए ऐसा लगता नहीं है कि रूस अभी फिलाल कोई नया फ्रंट खोलेगा क्योंकि पहले से युक्रेन युद्ध में उल्जा हुआ है वैसे रूस जो युक्रेन युद्ध में उल्जा हुआ है न इससे उसे हानी नहीं हुई है कुसे एक बहुत बड़ा फाइदा हुआ है अगले वीडियो में बात करेंगे क्यों से क्या फाइदा हुआ है पर यहां दूसरी तरफ एक अलग ही कहानी चल रही है जो थोड़ा नहीं पचने वाली कहानी है वैसे जो रिपोर्ट निकाला है जिस संस्था ने वो संस्था काफी सम्मानित संस्था है और उसकी रिपोर्ट को कभी ना नहीं कहा जाता है फिर भी ताइवान को लेकर इस र को बताया कि भारत और ताइवान के बीच रिस्ते मजबूत हो रहे हैं एक अलग लेवल में जा रहे हैं यह चीज हम लोग भी देख रहे हैं अब तो अंतर राष्टिये मीडिया भी कहने लगी है कि भारत आकरामक रूख दिखला रहा है भारत चुप-चाप वाला रूप नह साफ-साफ कहा भी कि चाइना अगर यहां आता है यहां लड़ाई करता है तो यह किसी के लिए अच्छा प niveau है और भारत के बीच में मौठ बन रहा हैं माइग्रेशन के बन रहा हैं तो सारी चीजीजों का technology ट्रांसफर का छे सारी चीज़ें रही हैं। के लगाजा में 30 पर्तिसत है जो ताइवान का फेवर नहीं कर रहे हैं और उनका कहना है कि हमें इन सब पचडे में नहीं पड़ना है जबकि अमेरिका का 65 पर्तिसत कह रहा है कि नहीं हमें ताइवान का साथ DATA है चार तैसे हैं जिनको पता ही नहीं है हमें करना क्या है कनाड़ा की बात करें तो कनाड़ा में 17 परतिसत हैं जो ताइवान के फेवर में नहीं है 57 परतिसत हैं जो फेवर में है 25 को पता ही नहीं है क्या करना है UK की बात करें, Sweden की बात करें, कमो बेस कुछ इसी तरीके के यूरोपिय देशों के हाल है, 57 परतिसत अगर average निकालें, तो यूरोपिय देश ताइवान के सपोर्ट में है, लेकिन जापान, साउथ कोरिया, आस्ट्रेलिया, इंडोनेसिया और भारत इनके लिए जब निकाला ग मिला कि जापान में, 14 परिशत हैं, जो पक्ष में नहीं है, लेकिन बीरासी परिशत एसे हैं, जो ताइवान के पक्ष में हैं, साउथ कोरिया, चयूरोणेसिया, नहीं हैं, इस सर्वे में एक बात नोट करने वाली थी और वो क्या है इस्राइल को लेकर ये कहा गया कि 66 परतीसत लोग पक्ष में हैं ताइवान के वहीं अफरिका ने चाइना को जटका दिया है साउथ अफरिका को छोड़ दे तो नाइजेरिया, केनिया ये वो जगह हैं जहां 50-50 वाले हालात हैं यानि आधे लोग चाइना को पसंद कर रहे हैं आधे लोग ताइवान को आपको क्या लगता है क्या ये सर्वे रिपोर्ट सही है कमेंट कर अपनी राय चरू बताएं जल मिलते हैं अगले वीडियो में नई ख़बर के साथ